यहाँ हमने ये हमेशा देखा है कि जो आके ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करता है ना, वो हमेशा यहाँ से पिट के जाता है। आप जो ओवर स्मार्ट तजवीद तजवीद
यार देखेंगे देखेंगे देखो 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 ओवर स्मार्ट ओवर स्मार्ट बनने का मसला नहीं है। देखेंगे कौन आज पिटे।
रुक जा भाई। देखो मिस्टेक किसी से हो जाए ना, हमसे भी होती है मिस्टेक। लेकिन यहाँ पे हम ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश नहीं करते हैं। जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे channel ExMuslim Sahil Official पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। एंटी एक्स मुस्लिम, ओए होए होए होए, ओ बाप रे बाप, एंटी एक्स मुस्लिम जी, एंटी एक्स साहब
हेलो। हाँ जी। अ, देखिए मैं ऐसे डिबेट्स करता नहीं हूँ, मुझे मैं ऐसे डिबेट्स नॉर्मली करता नहीं हूँ, तो मुझे बोला गया है आपसे बात करने के लिए।
मोमिन है? अरे वाह, ये तो बहुत अच्छी बात है।
तो मतलब हाँ, हाँ, एक बंदे ने बताया है आपको उसके साथ क्या आप आगे चलिए डिबेट के साथ।
किसने बोला आपको?
तो बताइए क्या है आपके मतलब आपके क्या आर्गुमेंट्स हैं islam के खिलाफ?
आप मोमिन है सर?
जी?
मोमिन है?
मोमिन नहीं मुसलमान हूँ। हाँ, बोलिए।
मुसलमान है, नमाजें पढ़ते हैं सर?
जी, नमाज़ें पढ़ते हैं।
आयतुल कुर्सी सुना दे।
अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम बाकी आपको पता है।
नहीं नहीं, बाकी नहीं पता है, आपने पढ़ना है।
<sighs> अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़्निही यअलमु मा बैना अयदीहिम व मा ख़ल्फ़हुम व ला युहीतूना बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सिय्युहुस समावाति वल अर्द व ला युहीतूना हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम।
हैं? वला यूं ही तो ना, लास्ट में गड़बड़ी कर दी आपने।
यार आप इस इसको तजवीद नहीं, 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 इसको तजवीद बोलते हैं।
क्या?
आपको समझ नहीं आएगा, आपके समझ से थोड़ा ऊपर है। आप आगे चलिए डिबेट की तरफ, फिर बाद में बात करते हैं तजवीद के बारे में।
हुई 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 हुई, इसको तजवीद बोलते हैं।
जी, जी।
अच्छा पढ़िए, मैं आपकी तजवीद निकालता हूँ, फिर से पढ़िए।
वला युहीतूना हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल्लाहुल अलिय्युल अज़ीम।
नहीं, शुरू से पढ़िए।
यार देखो पढ़ ली ना आयतुल कुर्सी, चलो अब आगे डिबेट पे, ऐसे डाइग्रेस मत करो।
अ- अरे भाई, अभी जो आपने तजवीद कहा है, मैं आपकी तजवीद अभी निकाल देता हूँ।
टाइम वेस्ट यार तजवीद क्या निकालोगे? तजवीद का ए अलिफ आता है आपको? यार नूरानी कायदा अगर पढ़ लेते ना अभी आप एक्स मुस्लिम नहीं होते।
हुई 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 हुई, मुझे नहीं आता।
बात देखो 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 मेरी बात सुनो देखो, हम तजवीद पे डिबेट करेंगे, फिर मैं आपको फिर मैं आपको फिर मुझे आपको देखो देखो भाई बात सुनो।
तजवीद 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 तजवीद। अरे भाई, ओवर स्मार्ट बंदे भाई।
अच्छा बोलिए, बोलिए, बोलिए आप पहले बोलिए, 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 बोलिए।
स्टार्टिंग से पढ़िए।
देखो, अगर मैं अब फिर से पढ़ूँगा, फिर फिर से ये होगा, व व ऐसे बात है ना कि हम आगे डिबेट में चल जाते हैं।
क्या होगा? आपने गलती की है, लास्ट में आपने गलत पढ़ा है।
आयतुल कुर्सी में।
हाँ।
फिर से पढ़ लूँ आखिरी बार, ठीक है?
हाँ।
तजवीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़निही यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फ़हुम व मा खल्फ़हुम व ला युहीतून बिशैइन मिन बिशैइन मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सिय्युहुस समावाति वल अर्द वला युऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल्लाहुल अलिय्युल
वला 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 वला
वला युऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा युऊदुहु
युदू। <laughs>
यउद्दुहु हाँ, यउद्दुहु आगे चलिए।
यऊद्दु हो गया। यऊद्दु पहले युद्दु अभी यऊद्दु। इसी वजह से हमने भाई
यउद्दुहु या देखिए देखो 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 भाई बात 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 सुनिए यउद्दुहु यउद्दुहु हिफ़्ज़ुहुमा।
<laughs>
यार हँसने से नहीं निकलेगा, हँसने से हँसने से कोई डिबेट सॉल्व नहीं होगा।
रुक जा भाई, रुक जा, रुक जा।
आप आगे चलिए, आर्गुमेंट पे आइए।
यहाँ हमने ये हमेशा देखा है कि जो आके ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करता है ना, वो हमेशा यहाँ से पिट के जाता है। आप जो ओवर स्मार्ट तजवीद तजवीद
यार देखेंगे देखेंगे देखो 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 ओवर स्मार्ट ओवर ओवर स्मार्ट बनने का मसला नहीं है। देखेंगे कौन आज पिटे।
रुक जा भाई। यहाँ पे एक लिपस्टिक बाज दो साल पहले आया था, वो भी ऐसी ही ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश कर रहा था और उसका ओवर स्मार्ट पना हमने निकाला था जब उसने वैगिना वैगिना किया, वैगिना वैगिना, वजाइना को वैगिना वैगिना कर रहा था लिपस्टिक बाज, उसका ओवर स्मार्ट पना भी हमने तभी का तभी तोड़ा था। देखो मिस्टेक किसी से हो जाए ना, हमसे भी होती है मिस्टेक, लेकिन यहाँ पे हम ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश नहीं करते हैं। मिस्टेक हो सकती है, that is not a problem, लेकिन जो आप शाना बनने की कोशिश करते हैं ना, तजवीद है, तजवीद, तुमको तजवीद की एबीसीडी भी नहीं मालूम, तजवीद मालूम रहता, सही से Quran पढ़ने आता तो तुम जो है वो islam छोड़ते भी नहीं। ये जो तुमने ओवर स्मार्टगिरी की है ना, इस वजह से मैं तुमको पकड़ रहा हूं। तुमने स्टार्टिंग में तो गलत पढ़ा लास्ट में, और अभी भी आपने फिर से गलत पढ़ा है। यउद्दू उद्दू यद्दा उद्दा, ये है ही नहीं। तो भाई ये इस तरीके से काम नहीं करना है, मेहरबानी करके थोड़ा आराम से बात करो।
अच्छा हो हाँ, हाँ, चलो, चलो हो गया ना आराम।
वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम।
जी। यऊदुहु नहीं है यऊदुहु नहीं है, यऊदुहु एक अलिफ़ के बराबर खींचना है।
वला यऊदुहु हिफ्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम। अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम ला तअख़ुज़ुहु सिनतुन वला नौम लहू मा फ़िस समावाति व मा फ़िल अर्द मन ज़ल्लज़ी यशफ़उ इंदहु इल्ला बिइज़निही यअलमु मा बैन अयदीहिम व मा खल्फहुम वमा खल्फहुम वला युहीतून बिशैइम मिन इल्मिही इल्ला बिमा शाअ वसिअ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द वला यऊदुहु हिफ़्ज़ुहुमा व हुवल अलियुल अज़ीम।
अज़ीम। चलो, चलो ठीक है, ठीक है, ठीक है। पढ़ दिया, हो गया, अब आगे चले।
सब हम भी पढ़ के बैठे हैं, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि ओवर स्मार्ट ज्यादा नहीं बने। अब आते हैं असल डिस्कशन पे।
अच्छा बोलिए, आपका डिस्कशन किस पे है?
जी।
मतलब आप कुछ डिस्कस कर रहे थे, बहुत सारी चीज़ें डिस्कस हुई।
जी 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 हाँ हाँ हाँ, कोई मुश्किल नहीं। ये हदीस है सही बुखारी की एक एक चार एक सौ चौदह।
एक सेकंड मुझे खुद खोलने दीजिए, मैं फिर बताता हूँ।
खुद खोल लीजिए जनाब, जहां खोलना है वहां खोल लीजिए।
अ, सही बुखारी 114। चलिए पढ़ते हदीस या हदीस हदीसना यहया बिन सुलैमान क़ाल हदीसना इब्न वहब क़ाल अख़बरनी यूनुस अन अबी शुहैब अन उबैदुल्लाह बिन अब्दुल्लाह अन इब्न अब्बास क़ाल लम्मा अशद बिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वजअहु क़ाल बकिताबिन अक्तुबु लकुम किताबन ला तुदिल्लु बअदहु क़ाल उमर इन्न नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम गलबहु वजअ। अच्छा ठीक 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 ठीक। अच्छा ये वो वाली हदीस है जो शिया पेश करते हैं सुन्नियों के खिलाफ।
ओए होई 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 यस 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 यस।
चलिए अब कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। इसका अब आप मतलब इसमें आप कहना क्या चाहते हैं? वही पुराना शिया आर्गुमेंट?
कहना ये चाहते हैं,
हाँ बोलिए।
अरे भाई सुन लो,
हम्म हम्म सुन रहा हूँ।
हजरत उमर एक नाफरमान और गुस्ताख शख्स थे।
ये कौन बोल रहा है?
ये मैं बोल रहा हूं।
अच्छा ठीक है ठीक है ठीक है। इसका इसके लिए हमें
क्या वो नाफरमानी, क्या उन्होंने नाफरमानी की थी या नहीं की थी?
आ, देखिए अब अगर इसका मैं डायरेक्ट आंसर दूंगा आपको वैसे समझ नहीं आएगा। अब हम डायरेक्ट हदीस पे जाते हैं।
आएगी आएगी।
हाँ, देखिए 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 हदी- हदीस पे जाते हैं।
हाँ दो, कैसे भी दो।
हदीस किसने अ, रिवायत किसने की है हदीस की? Who has who is the narrator of this?
सही बुखारी।
नहीं नहीं, सही बुखारी ने कहा, वो तो उसने जमा किया है इसको, नरेट किसने किया है?
इब्ने अब्बास, इब्ने अब्बास।
इब्न अब्बास।
हम्म
हाँ हाँ सही सही, इब्न अब्बास। अब इब्न अब्बास ने इस हदीस को नरेट किया, ठीक है?
हम्म
तो वो बोलने चाहिए ना कम से कम कि हज़रत उमर ने यहाँ पर नाफ़रमानी की, लेकिन इब्न अब्बास तो ऐसा किसी जगह बोलते नहीं। इब्न अब्बास इसके उल्टे में बोलते हैं कि ऐसे वहां पर लोगों में अफरा-तफरी हुई थी, लोगों को लगा था कि रसूलुल्लाह कुछ ऐसा देंगे जो हमारी बेहतरी के, ऐसा नहीं कि जो कुछ ज़रूरी है, क्योंकि ये तो हमें पता है उससे पहले ही रेवलेशंस खत्म हो गई थी।
ओके।
अल्लाह ताला की तरफ से जो नुज़ूल होता था वो तो उससे पहले ही मुकम्मल हो गया था। तो इब्न अब्बास ने बोला कि ऐसा कुछ नहीं था कि मतलब जो ज़रूरी था करने के लिए, ज़रू ज़रूरी था लिखने के लिए, जो उम्मत के लिए आगे ज़रूरत लगता है। इसलिए इस अ, ये आप अगर इब्न अब्बास जाएँगे या किसी भी मतलब क्लासिकल उस टाइम और जो ये हदीस है ये ये वाक़ा हुआ था आई I guess Thursday के दिन अगर मुझे अच्छे से याद है, ये थर्सडे के दिन पे ऐसा ये वाक़ा हुआ था।
हम्म।
उसके बीच में गैप थी 4 दिनों की, 4 दिनों की, कितने दिनों की? 4 दिनों की गैप थी फिर शायद मंडे के दिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतकाल हुआ था। तो फिर उस उन अगर इतना ही ज़रूरी ये काम था कि अ, हज़रत उमर ने इसकी नाफ़रमानी
खुतबा नहीं देना है, आर्ग्यूमेंट फटाफट आपने क्लियर कर, कंप्लीट करना है भाई, खुतबा नहीं देना है, जल्दी जल्दी।
हाँ, खुतबा नहीं दे रहा हूँ। देखो अगर मैं फटाफट कंप्लीट करूँगा ना इसको नाफ़रमानी नहीं कहते।
हम्म।
इसको ये बोलते हैं कि रसूल ऐसा उधर बाकी सहाबा भी थे जिनको लगा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अ, अपनी बीमारी की वज़ह से मतलब उनको जो उस टाइम अ, दर्द था उसकी वज़ह से वो कुछ ऐसा मतलब ऐसा कुछ कहना चाहते हैं जिससे कि उम्मत की कुछ बेहतरी हो। लेकिन वैसा कुछ था नहीं क्योंकि अगर ऐसा होता फिर बाकी सहाबा भी इस पे ऑब्जेक्ट करते या उमर को नाफ़रमान कहते। अब हमें कैसे पता है कि उमर नाफ़रमान नहीं थे क्योंकि ऐसा किसी सहाबा ने ऑब्जेक्ट नहीं किया एक्सेप्ट शिया का।
अच्छा हो गया भाई,
हाँ, हो गया ना? चलो आगे नेक्स्ट आर्गुमेंट।
कंटिन्यूअस सर्कुलर सर्कल में घूमते रहना एक ही बात। अच्छा आप देखिए कि भाई ने कहा कि रिवायत किया है इब्ने अब्बास ने और इब्ने अब्बास को इस मामले में कोई परेशानी नहीं हुई, उसके नज, उनके नजदीक जो है कोई बड़ा इशू था ही नहीं है। इसी तरीके की इन्होंने बात की ना, सही कहा ना भाई?
हाँ, लगभग।
ओके चलिए, अगर इब्ने अब्बास को प्रॉब्लम हो फिर मानेंगे नाफरमान थे और गुस्ताख रसूल थे हज़रत उमर, मान लेंगे
ठीक है, ठीक है। हाँ, हाँ, ठीक है। अगर इब्न अब्बास को ना, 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 बात सुनिए पहले बात सुनिए बात सुनिए पहले बात सुनिए बात सुनिए।
भाई लोग? इन्होंने ये कहा,
अगर ये बोलेंगे कि इब्न अब्बास ने हज़रत उमर को इसकी वज़ह से नाफ़रमान करार दिया, ठीक है?
हाँ ना ना, आपने कहा कि इब्ने अब्बास को इस वाकये से कोई भी इशू नहीं था, कोई भी प्रॉब्लम नहीं था।
ना, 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 बा मैंने ये कहा जब मैंने वो जब मैंने वो कहा बात सुनिए बात सुनिए बात सुनिए बात सुनिए।
इब्ने अब्बास ने रिवायत की और इब्ने अब्बास को इस वाकये से कोई इशू नहीं हुआ, ये नॉर्मल वाकया था, किसी सहाबा को कोई इशू नहीं हुआ, इन्होंने ये बात कही।
देखिए, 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 आप आप ठीक है, ठीक है, सुन लिया मैंने, अब मैं बोलूँ?
तो मैं अगर बता दूं कि इब्ने अब्बास से कि इब्ने अब्बास को प्रॉब्लम हुआ तो आप हजरत उमर को गुस्ताखे रसूल मानेंगे?
ठीक है, बोल दिया आपने?
जी।
हाँ, सुनिए। पहली बात, मैंने बोला कि इब्न अब्बास अगर इस वाक़े की वज़ह से हज़रत उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु को नाफ़रमान बोलेंगे, तो मैं बोलूँगा हाँ, हज़रत उमर नाफ़रमान थे।
नहीं नहीं, जरूरी है कि नाफरमान बोले, जरूरी है हजरत उमर को नाफरमान बोले?
हाँ। हाँ, ज़रूरी है ज़रूरी है।
वो तो डरते थे सब, तुम्हारे रसूलुल्लाह हजरत उमर से डरते थे, तो इब्ने अब्बास की क्या औकात?
नहीं, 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 अगर ऐसा मसला होता ना फिर वो उमर के मरने के बाद बोल देते। लेकिन उमर तो यार अगर चलो कोई नहीं, ये पहली 3 जो अ, नस्लें थी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद, वो उनमें से कोई बोल देता। ऐसा तो किसी ने नहीं बोला।
भाई वो बाद में सुन सुन
ये तो यार ब ये पता है ये ये इश्यू पता है ये।
तुम लोग यहाँ जो ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश करते हो ना, वो हम चलने नहीं देंगे। बाद में बोला होगा, नहीं बोला होगा। तुमने कहा कि इस वाकये से ये नॉर्मल वाकया था, इब्ने अब्बास जो कि खुद रावी है, उनको भी इस वाकये से कोई प्रॉब्लम नजर नहीं आया क्योंकि ये नॉर्मल वाकया था, आपने कहा। अब स्पेसिफिकली आप बोलोगे कि वो गुस्ताख बोला या नहीं बोला, तो ये स्पेसिफिक मांग करने की आपकी कोई तुक नहीं बनती है। मैं आपको ये बताऊंगा कि इब्ने अब्बास को तो बहुत दुख हुआ इस बारे में कि रसूलुल्लाह ने कापी और पेन मंगाया लेकिन उमर ने नहीं दिया।
बोल दिया आपने।
और हाँ जी।
अब मैं बोलूँ? देखो, मैंने बोला चलो वहाँ पर ये बात आपने सच कही, चलो मान लिया कि किसी-किसी सहाबा को दुःख हुआ कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कापी और पेन नहीं दिया, ये इख्तिलाफ़ था सहाबा में, लेकिन इसकी वजह से किसी ने उनको नाफ़रमान किसी एक सहाबा ने दूसरे सहाबा को नाफ़रमान नहीं बोला।
अरे नहीं नहीं, पहले तो ये बोलो, anti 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 ex Muslim, रसूलुल्लाह कॉपी और पेन मंगा रहे हैं ये कहते हुए कि मुझे कुछ ऐसी बात लिखना है जिसके बाद तुम गुमराह नहीं होगे, मेरी बात की वजह से तुम गुमराह नहीं होगे, और आपको कहते हैं कि कॉपी और पेन लेके आओ, आप मना कर देते हो किसी भी वजह से।
अगर देखो देखो
क्या आपने नाफरमानी की या नहीं की?
चलो, ठीक है, बोल दिया आपने, अब मैं बोलूँ?
मेरा सवाल का जवाब दो पहले।
हाँ, हाँ, सवाल का ही जवाब दूँगा। देखिए देखिए, अगर ऐसा कुछ ये होता है कि जिसकी वजह से मैं गुमराह नहीं होता, मतलब इस पे इतना ज़्यादा फ़ोकस होता, फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन 4 दिनों के गैप में भी लिखवा सकते थे, लेकिन ऐसा लिखवाया नहीं गया मतलब
अरे भाई, मेरा सवाल वो नहीं है। मेरा सवाल आपसे इतना है कि रसूलुल्लाह आपसे कॉपी और पेन मंगाते और ये कहते मुझे इंपॉर्टेंट बात लिखनी है, आप गुमराह नहीं होंगे वो बात से, आप क्या करते? कॉपी और पेन लाके देते या नहीं देते? और अगर आप लाके नहीं देंगे तो आपने नाफरमानी की या नहीं की रसूलुल्लाह की?
बोल दिया आपने, अब मैं बोलूँ?
जी।
देखिए, ना मैं उस टाइम वहाँ पर मौजूद था, ना मुझे उसकी मैं उसका पूरा कॉन्टेक्स्ट मुझे उतना ही पता है जितना हदीस में दिया गया है और जितना इसके बारे में रावियों ने फ़रमाया है। हम तो अब आपको उस टाइम जाना है, आप टाइम मशीन बना लीजिए और पता कर लीजिए, उतना मेरे तक वो वो मेरे पर नहीं है।
नहीं नहीं भाई भाई उस टाइम इस टाइम की गेम डालोगे तो तुम लोग islam को फॉलो क्यों करते हो? चौदह सौ साल पहले वालों के लिए छोड़ देते। टाइम मशीन डाल के गए हो क्या तुम? कैसा नमाज पढ़ने सिखाया था, क्या उनके भावना थी, क्या सोच विचार चल रहे थे वहां पे? जवाब ऐसा बोलते हो अपने मुल्ला मौलवियों को?
जो लिखा हुआ है वो मानते हो ना? टाइम मशीन लगा के जाके देखते हो क्या रसूलुल्लाह ने ऐसा किया या नहीं किया, क्या उनके अंदर चल रहा था, क्या कल्पना कर रहे थे, क्या भावना थी, ये सब आप नहीं पूछते हो ना? तो ये सब जबरदस्ती के आर्ग्यूमेंट देके मतलब नहीं है। यहाँ पे बात बिल्कुल साफ लिखी हुई है कि आपके रसूलुल्लाह ने, बीमारी का वक्त था उनका, बीमारी और शदीद बढ़ते जा रही थी, वो जितनी बातें बता सकते थे, सहाबा का काम था उतनी बातें उनसे लेते जाए ताकि उनको हिदायत मिलते रहे। उन्होंने कॉपी और पेन मंगाया लिखने के लिए और साथ में यह भी कहा कि इसके बाद तुम कभी गुमराह नहीं होंगे, इसके बाद तुम कभी गुमराह नहीं होंगे। जब इतना इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट रसूलुल्लाह ने कह दिया, आपका फर्ज बनता है कि आप उनको कॉपी और पेन दे। अगर वो लिख नहीं सकते थे तो आपका फर्ज बनता था कि आप बता दे, हम लिख लेंगे, क्योंकि बात तो कर रहे थे, बात वो कर रहे थे। आपका फर्ज बनता था कि आपको अगर इतनी फिक्र थी कि हाथ लड़खड़ा जाएंगे लिखने में, तो जबान तो नहीं लड़खड़ा रही थी, जबान काम कर रही थी, तो आपका काम था कि भाई मुझे लिखने, मैं आ, आप बोलिए हम लिख देंगे। प्रॉब्लम दो है एंटी ExMuslim, अगर वाकई में नबी से मोहब्बत है, अच्छे से सुन लेना कि उमर गुस्ताखे रसूल क्यों थे, उसकी वजह बता रहा हूं, बड़े गौर से सुनना। इसी हदीस के मुताबिक आपको बताऊं। सबसे पहली बात कि उनको जब रसूलुल्लाह ने ये कह दिया कि मुझे इंपॉर्टेंट बात लिखनी है और इसके बाद तुम कभी गुमराह नहीं होंगे, हजरत उमर का काम था कि उनको कॉपी और पेन ला के देते। अगर उनको ये फिक्र थी कि इनकी तबीयत खराब है तो उनको कहना चाहिए था आप लिखने के बजाय आप हमें बताइए, हम लिख लेते हैं। नंबर वन। नंबर टू, हजरत उमर ने सिर्फ इतना नहीं कहा कि रसूलुल्लाह बीमार है, बल्कि साथ में ये भी कहा कि हमारे पास अल्लाह की किताब मौजूद है और ये हमारे लिए काफी है। It's a very very rude statement. ये घमंड से भरा हुआ स्टेटमेंट है कि आप रसूलुल्लाह कुछ कहना चाह रहे हैं और आप उनके सामने ये कह रहे हैं कि आप हमारे पास किताब मौजूद है वो सफिशिएंट है। That means आप ये कहना चाह रहे हैं कि आपकी बात की कोई वैल्यू नहीं है, बोलो या नहीं बोलो उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता, हमारे लिए Quran काफी है, आपकी बात नहीं चाहिए।
ये एक रूड स्टेटमेंट है जो हजरत उमर ने दिया कि हमारे बीच अल्लाह की किताब मौजूद है और वो हमारे लिए काफी है। तीसरी चीज, नहीं बोला नहीं है, सुनो।
बोल दिया? बोलते जाओ। करो, करो, कंटिन्यू कंटिन्यू कंटिन्यू।
तीसरी चीज, तीसरी चीज, वहां पे जो सहाबा मौजूद थे, जब उन्होंने ये मामला देखा कि हजरत उमर गुस्ताखी कर रहे हैं, वहां पे हलचल मच गई।
हाँ, हाँ।
But the companions of the Prophet differed about this and there was a hue and cry. सामने आपके हदीस में लिखा हुआ है, there was a hue and cry. वहां पे भगदड़ मच गई, भगदड़ नहीं मतलब भागम दौड़ी नहीं, हलचल मच गई, चिल्लम चाली शुरू हो गई कि भाई ऐसा कैसा हो सकता है, आप रसूलुल्लाह की बात क्यों नहीं सुन रहे? आपस में उनकी बहस हो गई। जब एक तो रसूलुल्लाह को दिया नहीं पेन और पेपर, उसके बाद रसूलुल्लाह बीमार है, तीसरी चीज उनके सामने ये लोग झगड़ा कर रहे हैं, चिल्लम चाली कर रहे हैं।
आ गया मुझे आपका आर्गुमेंट समझ। अब मैं जवाब दूँ? तब से बोले जा रहे
चुप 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 चुप, खत्म नहीं हुआ अभी।
हैं। बोलते जाओ।
आप उनके सामने झगड़ा कर रहे हैं, चिल्लम चाली कर रहे हैं, रसूलुल्लाह को गुस्सा आया, रसूलुल्लाह को तकलीफ हुई, रसूलुल्लाह ने कहा गो अवे, निकलो यहां से, मेरी तबीयत सही नहीं है और तुम मेरे सामने जो है इस तरीके से झगड़ा कर रहे, कुत्ता लड़ाई कर रहे। लिखा हुआ है उधर, go away, it is not right that you should quarrel in front of me. रसूलुल्लाह को तकलीफ हुई, नाराज हुए। चौथा पॉइंट। पांचवा पॉइंट, जिस इब्ने अब्बास की आप बात कर रहे थे कि वो रावी है और उनको इस मामले में कोई दिक्कत नजर नहीं आई, वो क्या कहते हैं? इब्ने अब्बास केम आउट, वहां पे मौजूद थे इब्ने अब्बास, वो बाहर निकले और उन्होंने क्या कहा? Saying it was most unfortunate, a great disaster that Allah's apostle was prevented from writing that statement for them because of their disagreement and noise. वो कह रहे हैं कि ये बहुत बड़ा डिजास्टर हो गया है, ये एक सबसे अनफॉर्चुनेट चीज है कि अल्लाह के रसूल को रोका गया लिखने से जो वो लिखना चाहते थे।
बोल दिया? अच्छा अच्छा सुनिए।
इन पांच बुनियाद की वजह से ये साफ साफ साबित होता है कि हजरत उमर नाफरमान और गुस्ताखे रसूल थे।
हेलो सर सर
जी अरे एंजल जी आपका इस्तकबाल है।
अ अब अब मैं बोलूँ अब अब मैं बोलूँ कि आप अभी बोलना चाहते हो और कुछ?
जी थैंक यू और
नहीं बोलिए आप।
अच्छा, ए एंजल एंजल
नहीं नहीं
अच्छा एक मिनट रुको,
5 मिनट बाद।
बस बस आप ही बोलिएगा बस एक सेकंड।
ExMuslim
बोलिए, बोलिए।
हाँ, बस ए एक पॉइंट और ऐड करना चाहते हैं, वो स्टेज उनका शायद आखिरी था ना? हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अ, वफ़ात पाने ही वाले थे, बहुत ज़्यादा तबीयत मज़ीद मतलब आखिरी इच्छा तो यार सब पूरा करता है और
हाँ।
अच्छा ठीक है, ठीक है,
हर कोई
जबकि वो उनका दाहिना हाथ थे।
ठीक है। ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। चलो ठीक है, हो गया?
हुँ।
ठीक है।
हुँ।
बोलो।
अब बात आती है देखिए देखिए देखिए। पहली बात आपने बोली कि ये रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के म पास गुस्ताखी थी। देखिए, अगर इब्न अब्बास पता है क्या बोलते हैं गुस्ताखी क्या थी? वो बोलती थी कि लोगों के बीच में इस पे इख्तिलाफ़ होना, ये गुस्ताखी थी, ठीक है? तो अब अगर आप इसी के फुटनोट्स पे जाएँगे ना, आपको थोड़ा इन्फॉर्मेशन मिलेगा कहाँ इस हदीस का हम पूरा मतलब पढ़ सकते हैं। यहाँ आप देख सकते हैं फुटनोट्स पे अगर आप फ़तहुल बारी खोलेंगे इब्न हजर अस्क़लानी की, वहाँ पर आपको मिलेगा कि इब्न अब्बास ने खुद ये अपनी आँखों से नहीं देखा, तो ये किसी और ये इनने कहीं पर इब्न अब्बास ने सुना और ये नैरेट कर रहे हैं।
अरे धोखेबाज, एंटी ExMuslim, धोखेबाज, रुक रुक रुक।
अगर आप सुनो बात सुनो, सुनो बात सुनो, सुनो नहीं, अब मैं आपने बोला ना, अब मुझे बोलने दो। देखो, देखो यही करते हो, ये आपकी टैक्टिक्स है ये।
नहीं, तू झूठा है, झूठा है, तेरे मक्कारी अभी निकालता हूं। तू कह रहा है कि इब्ने अब्बास वहां मौजूद नहीं थे। झूठे इंसान, ये देख क्या लिखा हुआ है। It is apparent from this hadith that Ibn Abbas had witnessed the event and came out saying this statement.
आप फिर क्या लिखा है आगे? The truth is not हाँ, हाँ।
हाँ, the truth is not so. The truth for Ibn Abbas used to say this statement on narrating the hadith and he had not witnessed even the event personally.
आगे?
ये तो हाँ, हाँ, सुन, सुन, सुनो, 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 सुनो।
पर्सनली क्या लिखा है?
यहाँ पे जो इब्ने अब्बास, यार ए- एक मिनट, पहले बात सुन ले।
क्या एक एक और एक छोटी-सी बात छोटी-सी बात, 1 सेकंड 1 सेकंड 1 सेकंड।
कोई दूसरा डंगर आके ये कह देगा कि इब्ने अब्बास वहां पे मौजूद नहीं था, तो इब्ने अब्बास तो झूठा साबित हुआ। और यहाँ पे साफ लिखा हुआ है कि इब्ने अब्बास केम आउट सेइंग, वो निकलते निकलते बोल रहे हैं। अब आप डिसाइड करो कि इब्ने अब्बास सच्चे या तुम्हारे बाद वाले सच्चे, क्योंकि अगर इब्ने अब्बास वहां पे मौजूद नहीं है तो उनको सुन ले भाई, पूरी बात सुन ले।
हाँ, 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 ठीक है। ठीक है, ठीक है। देखो, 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 ठीक है, हो गया।
इब्ने अब्बास अगर वहां पे मौजूद नहीं है तो उनको ये बताना चाहिए था कि उन्होंने किस सहाबा से ये बात सुनी है, ये वाकया सुना है। और दूसरी बात, इसमें ये स्टेटमेंट नहीं आता कि ही केम आउट सेइंग, वो बाहर निकलते निकलते उन्होंने बोला है। या तो इब्ने अब्बास झूठे या तो तुम्हारा फतहुल बारी वाला डंगर झूठा, दोनों में से आप डिसाइड कर लीजिए।
अब मैं बोलूँ?
जी बोलिए।
देखिए, पिछली बार आपने बोला था कोई इधर आया था उसने वगैना वगैना बोला था। अ, देखो अल्लाह's अपोस्टल होता है, अपोस्टल नहीं होता है, ठीक है?
अच्छा, अपोस्टल होता है,
ठीक है, अगली बात खत्म। अब बात हाँ, हाँ।
ओके।
अ, अगली बात, इब्न अब्बास को ये करना चाहिए, नैरेट करना चाहिए। ये तो हमारे लिए हुज्जत नहीं है कि वो नैरेट करे क्योंकि हमें पता है कि इब्न अब्बास एक सिक्का थे, मतलब वो ट्रस्टवर्दी थे, तो हमें ज़रूरी नहीं है वो किसी से भी नैरेट कर सकते हैं। अब इब्न अब्बास ने ये डायरेक्ट नैरेट क्यों किया है? ये भी हो सकता है फ़तहुल बारी अगर आप खोलेंगे, उसमें आपको इसका फुल डिटेल मिलेगा कि इब्न अब्बास
नहीं हो सकता है भाई, भाई, भाई सुनो मेरी बात सुनो, एक मिनट, एक मिनट।
देखो, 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 ए, मैं बोल रहा हूँ ये कि इब्न अब्बास उधर पहुँच गए होंगे।
मैं कहता हूं कि जितन जो तुम शान पत्ती करते हो ना, ये शान पत्ती से तुम, तुम, तुम्हारी बजाने में मुझे और मजा आती है। क्या कहा था? अपोजल नहीं होता है, अपोस्टेल होता है, अपोस्टेल। अबे अनपढ़, तुम लोग की लायकी है, तुम हमको सिखाओगे? ये ले, ये अच्छे से सुन, अभी तेरे को गूगल इसको कैसा पढ़ता है देख। अब बोला गूगल भी गलत पढ़ रहा है। एक मिनट, ये जाहिल लोग अभी हमको सिखाएंगे।
अच्छा चलो आगे चले अब।
ना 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 ना, ये सुन अच्छे से।
अब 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 आप मुझे दिखाओगे कि अपोस्टल को अपोस्टल बोलते हैं अमेरिकन या ब्रिटिश एक्सेंट में, उससे प्रूव क्या करना चाहते हो आप? अरे यार ये तो गायब हो गया।
क्या बोलते हैं?
अब आप मुझे ये दिखाओगे कि अपोस्टल को
स्क्रीन कहाँ गई? एक मिनट, एक मिनट, अबे रोक जाहिल, ये देख
Apostle, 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 apostle.
यार देखो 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 देखो। हाँ सुन लिया सुन लिया सुन लिया, फिर से करने की जरूरत नहीं है।
क्या बोलते हैं?
चलो मान लिया ब्रिटिश एक्सेंट में अपोस्टल बोलते हैं, ठीक है।
क्या बोलते हैं? नहीं नहीं, तूने क्या बोला? अपोस्टल नहीं बोलते हैं, अपोस्टेल बोलते हैं।
चलो ब्रिटिश एक्सेंट में मान लिया, चलो मैं मैं इधर पे गलत था बस, और कुछ अपोस्टल पे मैं गलत था, ठीक है।
तो तू शाना जब से क्यों बन रहा है?
और कुछ करना
तू तजवीद में मार खाया, तू आयतुल कुर्सी गलत पढ़ा, तू इंग्लिश का जबरदस्ती का बीच में शाना बन के वहां पे जलील हो रहा है। ये हरकत क्यों कर रहा है तू?
देख देखो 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 देखो, आयतुल कुर्सी मैंने सही पढ़ी थी, आपने गलत पढ़ी, इसमें मेरा कोई खता नहीं है।
क्यों <laughs> तू गलत पढ़ा भाई, तू गलत पढ़ा है, जाके चेक कर लेना।
चलो चलो देखो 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 यार, तुम लोगों के जो आर्ग्यूमेंट्स है ना, ये सब Apostate Prophet और Christian Prince सब ये रीयूज्ड रिसाइकल है।
<laughs>
उसको वेस्ट में ऑलरेडी बहुत बार रिफ्यूट किया है।
अभी बैसाखी नहीं, सुन, बैसाखी नहीं, <laughs>
नाम तक तेरा यार, देख देख देख, तेरा नाम तक कॉपी है यार। Bollywood Bollywood version of Apostate Prophet, like bro what the hell, रसूल मुर्तदीन, लाइक
बैसाखी नहीं लेना है, सुन, बैसाखी नहीं लेना है मेरे भाई।
यार लाइक यार यार देखो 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 चल।
सबसे पहले तो सुन ना भाई, सुन सुन सुन, एंटी एक्स मुस्लिम,
नहीं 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 नहीं, देख देख बात अभी तक तब से मैं सुन रहा हूँ ना तेरी बकवास यार।
सबसे पहले तो जो शाना बनने की कोशिश कर रहा है ना, मेहरबानी करके ये शाना मत बन, वरना और जलील होगा। तजवीद में तू जलील हुआ, आयतुल कुर्सी तूने गलत पढ़ी, उसमें जलील हुआ। अब तूने जो ये अपोस्टेल बोलते हैं, अपोस्टेल, यहां पे भी तू जलील हुआ। तो ओवर स्मार्ट क्यों बन रहा भाई? नॉर्मल बात करना, नॉर्मल बात करना भाई। तेरे आर्ग्यूमेंट वीक। अब तूने ये बताना है कि इब्ने अब्बास जो है, अगर उन्होंने वो पर्सनली वहां पे मौजूद नहीं थे, तो उन्होंने ये क्यों कहा कि वो बाहर निकलते निकलते उन्होंने ये बात कही, कि भाई रसूलुल्लाह के साथ ये जो वाकया हुआ, it was a disaster, it was unfortunate. रसूलुल्लाह को रोकना नहीं चाहिए था। जी भाई।
बोल दिया आपने, अब मैं बोलूँ?
जी, बोलिए।
देखिए ये भी हो सकता है कि इब्न अब्बास वहाँ पहुँचे और उनने किसी और से सुना कि मसला क्या है, फिर उनने बाकी का मसला देखा, फिर वो बाहर ये बोलते हुए आए कि ऐसा करना नहीं चाहिए था रसूलुल्लाह के सामने कि ऐसे इख्तिलाफ़ करना चाहिए था, ठीक है? अब इससे आप मतलब ये आर्गुमेंट है ना, इससे आप islam को डिस्प्रूव नहीं कर सकते इनहेरेंटली। आपको islam को डिस्प्रूव करने के आर्गुमेंट
मुझे islam को डिस्प्रूव करने के लिए है, इसी से मैं डिस्प्रूव करूँगा, लेकिन अगर आपके अंदर ऑनेस्टी हो, तो पहले आपको ये सच्चाई को एक्सेप्ट करना पड़ेगा कि हज़रत उमर एक नंबर के नाफ़रमान और गुस्ताख रसूल थे। आप अगर ये हकीकत को एक्सेप्ट करोगे, मैं अभी आपको islam को जो है ना गलत साबित कर दूँगा। लेकिन आप लोग आप लोगों की जो चालाकी है, धोखेबाज़ी है कि आप हकीकत आपके सामने है, आप उसको कबूल नहीं कर रहे हैं।
देखो, देखो, देखो। बोल दिया आपने?
क्या रसूलुल्लाह को गुस्सा रसूलुल्लाह को तकलीफ़ हुई या नहीं हुई?
अब मैं बोलूँ? मुझसे सवाल पूछ रहे हैं?
आपसे पूछ रहा हूँ कि इन लोगों का एक तो उनको लिखने के लिए नहीं देना और उसके बाद वहाँ पे बहस मुबाहिसा करना, क्या इससे रसूलुल्लाह को तकलीफ़ हुई क्या नहीं हुई?
नहीं देने से ये कहाँ पर लिखा है तकलीफ़ हुई? यहाँ पर लिखा है कि बहस करने से यानी क़ौल या इख्तिलाफ़ करने से तकलीफ़ हुई, ये रसूलुल्लाह फ़रमा रहे हैं।
हुई। ओके। इख्तिलाफ़ करने से वहाँ पे जो चिल्लम-चाली कर रहे थे, उससे तकलीफ़ हुई क्या नहीं हुई?
अ, वो करना नहीं चाहिए था।
ओके, वो करने की वजह क्या बनी?
इख्तिलाफ़ सहाबा के बीच में वो अल्लाह ताला बेहतर जाने।
क्यों बेहतर जाने? यहाँ पे साफ-साफ लिखा हुआ है कि हज़रत उमर ने उनको कॉपी और पेन देने से मना कर दिया, बेहतर क्या जाने जब लिखा हुआ है।
क्योंकि अल्लाह ताला फ़रमाते हैं अल्लाह ताला फ़रमाते हैं नहीं, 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 ये मना करना ये इधर लिखा है कि हज़रत उमर ने फ़रमाया कि हमारे लिए अल्लाह की किताब काफ़ी है, ठीक है? ये फ़रमाया, ये बोलिए आप।
तो ये गुस्ताखी नहीं है? दिया क्या?
यार देखो, अगर ये गुस्ताखी होती ना, फिर किसी ना किसी सहाबा नहीं, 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 नहीं।
नहीं, नहीं, अरे भाई होती या नहीं होती वो सुन सुन, अगर-मगर की बात नहीं कर रहा हूँ। पहले ये बताओ कि लाके दिया क्या उमर ने?
मुझसे पूछ रहे हो?
क्या उमर ने लाके दिया पेपर और पेन?
नहीं।
नहीं, नाफ़रमानी की?
नाफ़रमानी के लिए अगर होती तो कोई सहाबा इनको इस पे बात करते ना।
सहाबा गए भाड़ में।
यार भाई सीधे बात करो यार।
आप अगर सीधे जवाब नहीं दोगे हाँ।
हम आपको रिस्पेक्ट के साथ बात कर रहे रिस्पेक्टफुली डिबेट कीजिए। आपको डिबेट करना है, रिस्पेक्टफुली डिबेट कीजिए।
ये ये गुस्ताखी लगी ना?
ना, ना, ना।
सुन एक्स मुस्लिम, एंटी ExMuslim ये गुस्ताखी लगी ना?
सुनिए, सुनिए।
सिर्फ मेरे इतने बोलने पे कि सहाबा गए भाड़ में, आपको ये गुस्ताखी लगी ना? गलत लगा ना?
आप रिस्पेक्टफुली बात कीजिए, जब आप रिस्पेक्टफुली हमसे बात करेंगे, हम आपसे रिस्पेक्टफुली बात करेंगे।
एग्जैक्टली रिस्पेक्ट ये होती, ये ये मैंने जानबूझ के बोला। आपने कहा रिस्पेक्टफुली बात करिए। रसूल की रिस्पेक्ट ये होती कि उन्होंने जब ये कहा कि मुझे इंपॉर्टेंट चीज लिखना है ताकि आप लोग इसके बाद गुमराह नहीं हो, रसूल की रिस्पेक्ट ये होती कि उनके बोलते ही उनकी बातों पे अमल करे। क्यों? क्योंकि ये Quran के भी खिलाफ है कि रसूल किसी चीज का हुक्म दे और आप उसको ना करें। अल्लाह तो कहता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो, अल्लाह के रसूल की इताअत करो। इताअत किसको कहते हैं? ओबे अल्लाह एंड ओबे रसूल। रसूल कह रहे हैं कि मुझे पेन और पेपर लाके दो और उनको लाके नहीं दिया जा रहा। ये डिसओबीडियंस नहीं है तो क्या है ये? ये क्या Quran के खिलाफ वर्जी नहीं है तो क्या है?
<sighs> देखिए, मैं आपको फिर से मैं आपको फिर से एक आखिरी बार बोलूँगा देखिए, मैं आखिरी बार बोलूँगा देखिए अ, इसको मैं समराइज़ करके बोलूँगा अपने पूरे आर्गुमेंट को, ठीक है?
समराइज नहीं, मुझे बताओ कि डिसओबीडियंस था या नहीं था, क्योंकि अल्लाह कहता है अल्लाह की अल्लाह की ओबीडियंस करो और रसूलुल्लाह की ओबीडियंस करो।
हाँ, हाँ, वही मैं उसी उसी का जवाब दूँगा ना उसी का जवाब दूँगा ना।
रसूलुल्लाह कह रहे मुझे पेन और पेपर लाके दो, हजरत उमर लाके देने नहीं करा रहे, ना लाके दे रहे ना किसी को देने कराया।
ठीक है। अब मैं अब मैं जवाब दे दूँ?
क्या ये डिसओबीडियंस है या नहीं है?
अब मैं अब मैं जवाब दे दूँ?
हाँ।
देखिए, हम क्यों नहीं बोलते कि सहाबा ने इधर डिसोबीडियंस की क्योंकि अल्लाह ताला फ़रमाते हैं रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़ू अन अल्लाह ताला उनसे राज़ी है और ये अल्लाह ताला से राज़ी है।
एग्जैक्टली एग्जैक्टली भाई यही तो मेरा आर्ग्यूमेंट है, ये तुम्हारा आर्ग्यूमेंट नहीं बन सकता।
अब आगे
ये आर्ग्यूमेंट तो मेरा है, लेकिन ये आर्ग्यूमेंट मैं बाद में दूंगा। तुम्हारा Quran जो है वो कॉन्ट्राडिक्ट कर रहा है। जब अल्लाह कह रहा है कि मेरी इताअत करो और रसूल की इताअत करो, obey Allah and obey his messenger, रसूलुल्लाह कह रहे हैं पेन और पेपर लाके दो और उनको नहीं लाके दिया जा रहा है, तो Quran के हिसाब से ही ये डिसओबीडियंस है। पहले आप इस डिसओबीडियंस को माने।
यार अगर ये डिसोबीडियंस होती तो बोल देते ना सहाबा वहाँ पर वहाँ पर बाकी सहाबा थे, ताबीन थे, उनमें से तो किसी ने नहीं कहा।
अरे सहाबा गए भाड़ में, मैंने बोला ना, तुमको क्या तुम, तुमको समझ में आ रहा है कि नहीं समझ में आ रहा है?
यार यार, देखो, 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 अगर अगर उनने डिसोबीडियंस की होती, बाकी इब्ने अ, इब्न अब्बास ही बोल देते हज़रत उमर ने इधर डिसोबीडियंस की है, ठीक है? वो तो बोला ही नहीं ना।
इब्ने अब्बास गया भाड़ में।
यार इब्न अब्बास गए भाड़ में यार ऐसे बोलने से कुछ नहीं होगा।
Quran. <laughs>
ऐसे ऐसे हँसने से कुछ नहीं होगा। एक काम करो जो अपने आर्गुमेंट्स है ना, नए आर्गुमेंट्स लो, ये वेस्ट के आर्गुमेंट्स फिर से रीयूज़
इब्ने अब्बास गया भाड़ में। मैं तुमको अभी Quran पेश कर रहा हूं, तुम मेरे को इब्ने अब्बास पेश कर रहे हो। Quran कहता है अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, obey Allah and obey his messenger. Messenger बोल रहे हैं कि मुझे लिखने के लिए पेन और पेपर लाके दो और उनको नहीं लाके दिया जा रहा है। क्या ये डिसओबीडियंस है क्या नहीं है?
सहाबा के हिसाब से तो नहीं है।
तेरे हिसाब से क्या है?
मेरा मेरा मुझे क्या करना है यार? मैं तो उस टाइम उधर पे नहीं था। मैं मैं तो सहाबा का ओपिनियन फ़ॉलो करता हूँ।
<laughs> तो भाई तू उस टाइम तो, तो तू था नहीं तो तू islam भी क्यों फॉलो कर रहा है? तू नमाजें क्यों पढ़
इब्ने अब्बास
क्योंकि हमारे पास
रहा है? तू तो था नहीं।
की इब्ने इब्ने अब्बास की एक स्टेटमेंट है कि सबसे बुरी बात जो हुई थी सबसे बुरी बात जो हुई थी वो ये हुई थी कि मोहम्मद को हमने कलम नहीं दिया था उस वक़्त।
क्योंकि हमारे पास क्योंकि हमारे पास प्रूफ़ है islam के सच होने का।
ये इब्ने अब्बास की स्टेटमेंट
ये क्या कह रहा है एडम साहब? एक मिनट एक मिनट, एंटी ExMuslim, ये तो मैंने उसको बता दिया है। सबसे पहले तो ये कह रहा है कि इब्ने अब्बास जो है वो पर्सनली वहां पे मौजूद नहीं थे, ठीक है, फतुल बारी में इस तरीके से लिखा हुआ। मैंने कहा अगर इब्ने अब्बास वहां मौजूद नहीं थे और वो ये कह रहे हैं कि भाई मैं बाहर निकलते निकलते ये बात बोला, तो या तो इब्ने अब्बास झूठा है या तो फिर फतुल बारी वाला झूठा है। दूसरी बात, अगर इब्ने अब्बास वहां मौजूद नहीं थे तो जब उन्होंने ये हदीस रिवायत की तो उनको बताना चाहिए था कि ये वाकया उन्होंने किससे सुना। अब उन्होंने या तो छुपाया, फिर धोखेबाजी साबित होगी इब्ने अब्बास की, तो ये कहते इब्ने अब्बास धोखेबाज है, यानी हर लिहाज से फंसते हैं।
यार स्ट्रॉ मैनिंग अब बंद कर दो यार हो
अच्छा, तीसरी चीज मैंने कहा ना स्ट्रॉ मैन, फैलेसी, ये सब इंटेलेक्चुअल, ये तुम लोग के मुंह से अच्छी नहीं लगती, ये ये सब वर्ड यूज मत करो।
<laughs>
बाय the way Viral Patel भाई आपका वेलकम कर रहे हैं।
ये फैलेसी बंदा आया। Thank you viral Patel भाई। ये फैलेसी वाला बंदा आया क्या दोबारा?
नहीं, इससे पहले वाला भी एक कह रहा था तुम लोग इंटेलेक्चुअल डिसऑनेस्ट है, वो नॉक्स। मैं मैंने कहा तेरे मुंह से इंटेलेक्चुअल वर्ड अच्छा नहीं लगता है तुम लोग के मुंह से, ये वर्ड इस्तेमाल करना छोड़ दो तुम लोग।
<laughs>
ये straw man, fallacy, intellectual dishonesty, ये सब ये मुसल्टों के मुंह से अच्छा नहीं लगता। इसको छोड़ के बाकी दुनिया का वो रास्ते में कुछ अगर भीख भी मांग रहा है ना इंसान, उसके मुंह से भी अच्छा लग जाएगा, इनके मुंह से नहीं अच्छा लगता। They don't deserve this.
हाय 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 हाय।
हाँ भाई, तो इस वजह से मैंने कहा कि भाई आप बता दो कि Quran के हिसाब से इन्होंने डिसओबीडियंस किया या नहीं किया।
हाँ, हाँ, सुनिए, सुनिए, सुनिए। अगर किया होता तो सहाबा बोल देते, सीधे बोल रहा हूँ मैं आपको जवाब।
तो बोले
लेकिन
तो मतलब इन्होंने Quran के हिसाब से नहीं किया बोल रहे।
ना। तो वो बोले ना और क्या बोले वो? बोले तो है और किस तरह बोले?
वहाँ ये नहीं बोले कि हज़रत उमर ने वहाँ पर नाफ़रमानी की, बात बात सुनो बात सुनो। नहीं यहाँ पर ये नहीं हुआ हज़रत उमर ने
नाफरमानी की उम्र है राइट?
नाफ़रमानी की बात तो हुई नहीं वहाँ पर। वहाँ पर ये बोला कि वहाँ पर जो अफ़रा-तफ़री हुई
क्या मतलब? एक बंदा कह रहा है मुझे कलम दे दो, उसने कलम नहीं दिया तो नाफरमानी हुई कि नहीं हुई? What what is नाफरमानी? एक हुक्म दिया गया उसको बजा नहीं लाया गया, that is नाफरमानी। और नाफरमानी किसे कहते हैं?
यार देखो, अगर नाफ़रमानी होती ना वो इब्न अब्बास बोल देते साफ में।
भाई नाफरमानी किसे कहते हैं? What is the what is the meaning of नाफरमानी?
क्या ब मेरे अब मैं बोलूँ?
क्या हुआ? दुकान बंद हो गई।
नहीं, नहीं, अब मैं
नाफरमानी का मतलब क्या है? एक्सप्लेन करो नाफरमानी का मतलब।
नाफ़रमानी का मतलब यहाँ पर है कि जो उन लोगों ने अफ़रा-तफ़री की वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौजूदगी में
भाई मैंने कहा नाफरमानी का मतलब क्या होता है? What is the meaning of नाफरमानी? यहाँ पे वहां पे नहीं, नाफरमानी किसे कहते हैं?
नाफ़रमानी की ऑब्जेक्टिव मीनिंग होगी कि मतलब कोई अ, किसी ने कुछ का अ, हुक्म या अ अ, कमांड दिया उस उसको अ, उसको रि अ, रिप्रो रेसिप्रोकेट या उसको बजा नहीं लाया गया।
बेहतरीन। यहाँ पे मोहम्मद ने हुक्म दिया मुझे कलम ला दो, जिन्होंने मना किया क्या उन्होंने नाफरमानी की कि नहीं की?
यहाँ पर तो उन्होंने मना नहीं किया, वहाँ पर इन उनने इतना ही बोला कि हमारे लिए अल्लाह की किताब काफ़ी है।
मना नहीं किया। रीड the हदीस, रीड the हदीस, रीड the हदीस।
लाके नहीं दिया।
उसने कहा है कि I will, मुझे कलम ला दो। उमर ने कहा नहीं देना। या इसे नाफरमानी नहीं कहेंगे तो क्या कहेंगे? बाबा जी का ठुल्लू कहेंगे?
उमर ने क्या कहा वहाँ पर?
नहीं देना।
कहाँ पर लिखा है?
सामने
क्या पढ़िए।
नहीं लाके दिया, भाई नहीं लाके दिया, ये भी नाफ़रमानी है।
नहीं लाके दिया तो नहीं लाके देना, एक ही चीज है ना, लाके नहीं दिया लाके देना नहीं है,
हाँ।
नहीं, नहीं, हज़रत उमर ने ना, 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 ये बात सुनिए, हज़रत उमर ने बोला कि अल्लाह ताला की किताब हमारे लिए काफ़ी है, इतना ही हज़रत उमर ने बोला।
एक ही बात है ना, नाफरमानी की ना। हेलो, बोलने से पहले उसने क्या किया? बोलने से पहले उसने क्या किया?
लाके दिया क्या?
ला के दिया?
यार यहाँ पर इतना लिखा है ना उन्होंने ना लाके दिया ना ना बोला लाने के लिए, उन्होंने बोला नहीं।
अरे ला के दिया कि नहीं?
ऐसे आर्गुमेंट्स हैं तुम लोगों के मतलब ये वेस्ट के आर्गुमेंट्स
कितने डिसऑनेस्ट है यार ये
अच्छा अब तुम कह दो कि
करके नाम
लोग।
तुम कह दो कि उमर ने कलम दे दिया था मोहम्मद को, बोल बोलो।
Apostate Prophet का नाम रखा है कि यार देखो, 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 ये बात है इतनी ही कि हज़ अगर ऐसा कुछ होता नाफ़रमानी का तो सहाबा ने बोल दिया होता उसी टाइम उसी
फिर अरे
यार बहन के लन में
टाइम बोल दिया होता।
तूने अभी तो डेफिनिशन
चलेगी नाफरमानी आपकी।
यार
यहां पे उमर ने उसको मोहम्मद को लन दिया या कलम दिया?
देखो, देखो, अब तुम लोग ऐसी बातें अ, गाली-गलौज करोगे, उससे कुछ प्रूव नहीं होगा।
यार सिंपल सी बात बता यार, देखो बहनचोद, देखो बात सुनो, मैं पंजाबी स्टाइल में तुम्हें समझाता हूँ, पंजाबी स्टाइल में, पंजाबी स्टाइल में कोई बंदा, कोई बंदा पंजाबी स्टाइल में मुझे कहता है ना, यार सुन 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 जरा सुन, कोई बंदा मेरे पास आता है पंजाबी स्टाइल में मुझे कहता है ओए एडम मुझे अपनी अपनी बाइक दे दे, मैं कहता हूँ लंड ले मेरा, ये किया उमर ने।
उससे उससे कुछ प्रूव तुम लोगों के तुम लोगों की ए पंजाबी स्टाइल रखो अपने घर पे यार, घर में समझा दो देखो, देखो।
This is Punjabi style. अगर आप कोई पंजाब में आओ ना, आप पंजाब में आओ ना, पंजाब में, आप पंजाब में आओ ना तो ऐसे ही होता है ना।
नहीं, ये तो नहीं किया, ये आप बोल रहे हो, ये तो आपकी ये तो आपका स्ट्रॉ मैन है ये तो आपका स्ट्रॉ मैन है, ये आपका स्ट्रॉ मैन है ये आपका स्ट्रॉ मैन है।
तो उमर ने पंजाबी स्टाइल में यही किया, उसने कहा यार कलम ला दे, उमर ने कहा लंड लाता है मेरा कलम, ये कहा उमर ने।
पंजाबी स्टाइल में तो आपका स्ट्रॉ मैन है ना, पंजाबी स्टाइल। देखो, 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 देखो यही तो यही तो यही तो आपको प यही तो आपका स्ट्रॉ मैन है और ये बोल रहे हैं कि हमें यार आप कुछ ओवर सिम्प्लीफाई कर रहे हो, हद से ज़्यादा ओवर सिम्प्लीफाई और उसको गलत एनालॉजी दे रहे हो, उसमें गाली-गलौज चला रहे हो, वैसे तो उमर ने कुछ नहीं उमर ने देखो, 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 अब मैं समझाता हूँ, अब मैं देता हूँ आपको एनालॉजी अब मैं आपको देता हूँ एनालॉजी देखो।
ये स्ट्रॉ मैन कैसे है भाई? This is Punjabi style. ओ अच्छा जरा सही एनालॉजी दे दें आप, सही एनालॉजी दे दें, एनालॉजी दें साहिल साहब, एनालॉजी सुनिएगा साहिल साहब,
देखो देखो मैं
हाँ, एनालॉजी एनालॉजी
एनालॉजी सुनिएगा।
देखो, एक बाप एक अ, बाप अपने बेटे को बोलता है, मुझे फॉर एग्ज़ाम्पल डायबिटीज़ की दवाई दे दो।
एनालॉजी हाँ।
डायबिटीज की दवाई यहाँ पे नहीं, यहाँ पे दवाई नहीं मांगी जा रही, कोई और चीज बुलाओ, एग्जांपल सही बनाओ,
नहीं, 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 यार यार देखो यार मैं तो
ये एग्जांपल भी अजीब
एक एग्जांपल सही
एनालॉजी दे रहा हूँ, यार
अजीब दे रहे हैं।
बनाओ। बाप कहता है मुझे, बाप कह रहा है डायबिटीज, हेलो ओए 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 दिमागी अपंग, यहाँ पे दवाई शवाई नहीं मांग रहा मोहम्मद, वो बीमार है, वो दवाई मांग सकता था, दवाई कोई ना देता तो मैं उसके बाद में बात करता, यहाँ पे दवाई की बात नहीं हो रही।
मैं तो एनालॉजी दे रहा हूँ ना अभी तक तूने अपनी पंजाबी एनालॉजी
एग्जाम्पल सही बनाओ।
मैं एनालॉजी दे रहा हूँ, एनालॉजी का मतलब क्या है?
एनालॉजी में एग्जांपल सही बनाओ।
नॉलेज
देखो, एक बाप अपने बेटे को बोलेगा मुझे कोई फलाँ चीज़ दे दो।
फलां चीज के लिए चीज एक्सप्लेन करो, कौन सी चीज?
लेकिन यार दवा ही मान लेते हैं, लेकिन बेटा इधर से बोलेगा
दवाई लंड पर जाएगी दवाई। मोहम्मद ने दवाई मांगी थी
लेकिन यार कैसी बातें कर रहे हो यार ये।
यार, इसको
पेपर मांग लो ना, पेपर बोल दो ना। अरे एंटी ExMuslim पेपर बोल दो।
साहब एक एक चैम्प डिबेटर बैठा हुआ है यार, मैं उसकी वजह से वापस आया था एकदम से। एकदम नजर आ रहा है?
अच्छा चलो बात कर लो। ये तो वैसे भी जलील हो चुका है।
ये तो फारिग बंदा है यार, ये तो फारिग बंदा।
हाँ फारिग हो चुका है।